Welcome friends, मेरे चैनल information technology centre में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं OPPO A52 की Specifications और फीचर्स की, कि क्या इसमें फीचर्स है और क्या स्पेसिफिकेशन है। आइए देखते हैं इसे। सबसे पहले नेटवर्क देख लेते हैं इसका। नेटवर्क में ये 2G bands, 3G bands और 4G bands provide कर रहा है। ये सभी बैंड्स इंडिया में काम करते हैं। कुछ बैंड्स आउट ऑफ इंडिया के लिए हैं, जो अगर आप बाहर टूर करते हैं तो उसमें भी काम आते हैं, वरना ये सभी बैंड्स सपोर्ट करता है। चाइना में स्पेशली ये कुछ बैंड्स जो चलते हैं उसको अलग से ये और सपोर्ट करता है। लॉन्च ये हुआ था अप्रैल 2020 में हुआ है लॉन्च, और तीन वेरिएंट्स में ये उपलब्ध है, जिसमें तीन वेरिएंट्स के जो आधार रखा गया है वो है रैम और internal storage. Four G B RAM और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ ये चौदह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का आता है। छः जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ ये सोलह हज़ार नौ सौ नब्बे का आता है, और आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ इसकी प्राइस है अट्ठारह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। अब इसकी बॉडी देख लेते हैं हम, डायमेंशंस क्या है इसकी। इसकी जो हाइट है, हाइट ऐसे, हाइट ऐसे देखी जाती है। हाइट है इसकी एक सौ बासठ एम एम, जबकि विड्थ यानी कि चौड़ाई इसकी पिचहत्तर पॉइंट पाँच एम एम, पिचहत्तर पॉइंट पाँच एम एम इसकी चौड़ाई है। चौड़ाई हम ऐसे देखते हैं, ठीक है। और जो थिकनेस है इसकी 8.9 है। थिकनेस कहाँ से देखी जाएगी? ऐसे, ये जो होता है इसे थिकनेस कहते हैं, मोटाई। तो ये 8.9 एम एम है, तो इसका मतलब थोड़ा सा ठीक है, ज़्यादा मोटा नहीं है, करीब करीब ठीक ही मान लिया जाएगा इसे eight point nine nine, eight point nine M M में। तो अब वेट देख लेते हैं हम इसका। वेट है एक सौ बानवे ग्राम का है ये, और इसकी जो बिल्ड है वो प्लास्टिक कम मेटल फ्रेम, फ्रेम है। प्लास्टिक और मेटल दोनों का यूज़ किया हुआ है इसकी बिल्ड में। और जो इसकी ये स्क्रीन साइज है वो है 6.5 इंचेस की। आप देख सकते हैं स्क्रीन साइज हमेशा ऐसे डायगोनल देखी जाती है ऐसे करके। ये ओरिजिनल फ़ोन नहीं है, आपको ध्यान देना चाहिए। ये 6.5 इंच इसकी स्क्रीन साइज होगी, ठीक है। और इसकी जो सिम है वो हाइब्रिड डुअल सिम है, नैनो सिम है। हाइब्रिड डुअल सिम मतलब कि डुअल सिम तो लगेगी, लेकिन वो तभी लगेगी जब आप कोई मेमोरी कार्ड नहीं लगाना चाहेंगे, तब दो सिम यूज कर सकते हैं। अदरवाइज अगर मेमोरी कार्ड लगाते हैं तो एक सिम आपको छोड़नी पड़ेगी। अब इसका डिस्प्ले देख लेते हैं हम जल्दी से। इसका टाइप है डिस्प्ले LTPS है, IPS LCD है। ज़्यादातर इस फ़ोन रेंज में IPS ही मिलेगा आपको। कैपेसिटिव टच स्क्रीन है और 16 मिलियन कलर्स हैं, अच्छा है। 16 मिलियन कलर के ही चल रहा है आजकल, जो भी ये इस रेंज के प्राइस है। थोड़े ऊपर वाले में जाओगे तब 1 बिलियन के आसपास चलता है। साइज इसकी देखें तो साढ़े छः इंच का फ़ोन है, मैंने जैसे बताया इसकी 6.5 इंच की साइज है।
स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है इसका 83.4%। अब ये स्क्रीन टू बॉडी रेशियो क्या होता है friends? Screen to body ratio का मतलब है कि आप देख सकते हैं कि इस फोन में तो यहाँ ज़्यादा बॉडी दिख रही है, दिख रही है ये काला काला, ये बॉडी है, जबकि स्क्रीन कौन सी है हमारी, यहाँ से लेके ये हमारी स्क्रीन होती है। तो इस इस, इस फोन में 83.4% की आपको स्क्रीन मिलेगी, यानी कि यहाँ पे तो बहुत सारी स्क्रीन कवर है, यहाँ उस फोन में आपको क्या मिलेगी, ये एरिया भी आपको करीब करीब स्क्रीन में ही मिलेगा, यानी कि जितनी आपकी फ़ोन की साइज है उसके 83.4% भाग पर आपको केवल और केवल स्क्रीन मिलेगी, जो कि अच्छी बात है क्योंकि आजकल बेजल लेस का ही ज़माना है। रिजोल्यूशन है इसका 1080 इंटू 2400 पिक्सल्स का इसका रिजोल्यूशन है, जो कि फुल एच डी से ऊपर है, और 20:9 का इसका रेशियो है, 20 ऐसे और 9 ऐसे, इस तरह से इसको देखा जाता है, 20:9 का रेशियो है, और 405 का पीपीआई है इसका, यानी कि 405 पिक्सल्स पर इंच की इसकी डेंसिटी है, जिससे कि ये ग्राफिक्स अच्छे देगा आपको, और जो आप गेम खेलेंगे वहाँ पे भी अच्छा ये आपको फीडबैक देगा। अब प्रोटेक्शन इसमें नील है, कोई गोरिल्ला ग्लास की इसमें प्रोटेक्शन नहीं दी गई है। आप कवर लगा लें, जो सिंपल से कवर आते हैं स्क्रीन प्रोटेक्टर, वो यूज करें आप। प्लेटफॉर्म देखें तो ये android 10 के प्लेटफॉर्म पे चलता है और कलर ओ एस 7.1 का यूज करता है, जो कि ओप्पो का है। चिपसेट इसका Qualcomm S M six one two five Snapdragon है 665। हालांकि स्नैपड्रैगन काफ़ी आगे जा चुका है, लेकिन प्राइस पॉइंट के अनुसार देखें तो स्नैपड्रैगन दे रहा है, वही बहुत बड़ी बात है। सीपीयू इसका है ऑक्टा कोर है, इसमें क्रायो है, गोल्ड है, ये ये सारे हैं, ऑक्टा कोर समझे आप तो। फिर जीपीयू ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट इसकी कौन सी है, एड्रीनो 6110 है, जो कि आजकल ओप्पो के सभी फ़ोन्स में देखने को मिल रही है और परफॉर्म भी अच्छा कर रहा है ग्राफिक्स के नाम पर, ऐसी बात नहीं है। कार्ड स्लॉट हाइब्रिड है, जैसा कि मैंने बताया, मेमोरी कार्ड लगाते हैं तो आपको सिम हटानी पड़ेगी, एक दो सिम में से एक सिम हटाओगे तब जाके ये मेमोरी कार्ड यूज़ होगा। इंटरनल में 3 वेरिएंट्स हैं जो कि हम बात कर चुके हैं, फोर जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी का मॉडल है एक, दूसरा मॉडल है छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी का और तीसरा मॉडल है आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी का। मैं आपको सजेशन देता हूं कि छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले कॉम्बिनेशन को ही आप ख़रीदें, चार जी बी वाले को ना ख़रीदें, और हो सके तो आठ जी बी तक जाएं अगर आपका बजट है तो। फिर इसका U F S universal flash storage है इसका 2.1। ये क्या होता है यू एफ एस, कि आपके जो फ़ोन की इंटरनल मेमोरी है उसको कितनी जल्दी रीड करता है। जब आप गेम्स खेलते हैं तो गेम अटकते हैं ना, तो उसका एक बड़ा कारण ये स्टोरेज का रीड करने की कैपेसिटी भी होती है। तो ये यहाँ पे 2.1 दी हुई है जो कि सही है।
अब इसका कैमरे का अपर्चर देखने से पहले हम ये कैमरे के बारे में जानकारी ले लेते हैं। आप ध्यान दे रहे होंगे ये छोटा सा बिंदु है, फिर ये बड़ा हो रहा है, ये बड़ा हो रहा है, ये बड़ा हो रहा है, ये बड़ा हो रहा है। ये अपर्चर होता है, ये एफ है ना, जहां आ जाए ना ये अपर्चर है। अपर्चर जितना बढ़ता जाएगा, देखिए 1.4, 2, 2.8, 4, 5.6, जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे वैसे कैमरे का एंगल छोटा होता जाएगा और जैसे जैसे घटेगा कैमरे का एंगल वाइड होता चला जाएगा। ये है अंतर अपर्चर में। ऐसे ही इसमें आप डेप्थ ऑफ फील्ड देख सकते हैं, यहाँ पे डेप्थ ऑफ फील्ड कम है जबकि यहाँ डेप्थ ऑफ फील्ड ज़्यादा है। अब देखते हैं इसने क्या कौन कौन से कैमरे दिए हैं। चार कैमरे वाला फ़ोन है ये, साफ देखा जा सकता है। पहला कैमरा है 12 एम पी का जो कि वाइड है, इसका अपर्चर है 1.7 जो कि वाइड ही बता रहा है। 8 एम पी का है दूसरा कैमरा, ये 119 डिग्री का है, हालांकि इसका अपर्चर 2.2 है, लेकिन कंपनी ने इसकी जो बनावट दी है वो ऐसी दी है कि 119 अल्ट्रा वाइड ये फोटो खींच पाएगा आपकी। 2 एम पी का इसका मैक्रो का कैमरा है। मैक्रो मतलब जब आप किसी ऑब्जेक्ट को पास से खींचना चाहते हैं फोटो उसकी, तब ये मैक्रो काम आता है, तो ये 2 एम पी उस वक्त काम करेगा। ऐसे ही डेप्थ के लिए 2 एम पी। तो ये चारों कैमरे इसमें दिए हुए हैं पीछे की साइड में। फीचर्स इसमें डुअल एलईडी फ्लैश नहीं है, केवल एलईडी फ्लैश है, सिंगल एलईडी फ्लैश है। एचडीआर का सिस्टम दिया हुआ है इसमें। वीडियो रिकॉर्डिंग ये 4K सपोर्ट कर रहा है, 30 फ्रेम्स पर सेकंड पे ये 4K रिकॉर्ड कर सकता है और 30, 60 और 120 फ्रेम्स पर सेकंड पे ये फुल एच डी 1080p रिकॉर्ड कर सकता है। सबसे अच्छी बात इसकी 4K रिकॉर्डिंग है, क्योंकि आने वाले टाइम में आप 4K टीवी बहुत देखने वाले हैं। कंपनी ने ये पिक्चर प्रोवाइड की है अपनी तरफ से। ये देखिए, ये चार कैमरे हैं, 1 2 3 4, तो ये चारों कैमरे अलग अलग वर्क करते हैं। फिर इसका फ्रंट कैमरा देख लेते हैं। फ्रंट कैमरा इसका सिंगल है, 16 एम पी का कैमरा है, डुअल कैमरा नहीं है, केवल 16 एम पी का कैमरा है, एक ही कैमरा है। उसका अपर्चर 2.0 है और वाइड रखा गया है कैमरे का एंगल लेंस, और फीचर इसमें एचडीआर दिया गया हुआ है और साथ में वीडियो रिकॉर्डिंग फ्रंट वाले कैमरे से आप फुल एचडी की कर सकते हैं 30 फ्रेम पर सेकंड पे। कंपनी ने ये प्रोवाइड किए पिक्चर, आप देख सकते हैं। यहाँ इसका कैमरा आएगा, ये ओरिजिनल फ़ोन है, यहाँ से आप इसके बेजल लेस का भी देख सकते हैं और स्क्रीन टू रेशो भी आपको समझ में आ गया होगा अब कि इस फ़ोन की स्क्रीन करीब करीब लगभग पूरी है इसकी बॉडी पर। ठीक है, ये ओरिजिनल फ़ोन है। साउंड आप देखेंगे तो लाउड स्पीकर है इसमें और 3.5 mm का जैक भी है। इसका मतलब आप अपना जो ऑडियो की केबल है हेडफोन की वो यूज कर पाएंगे डायरेक्ट।
कनेक्टिविटी की बात करें तो इसमें वाईफाई के सभी पोर्ट्स दिए हुए हैं, साथ में वाईफाई डायरेक्ट भी दिया हुआ है, हॉटस्पॉट भी दिया हुआ है। हॉटस्पॉट तो हम जनरली आप जानते हैं नेट को शेयरिंग के लिए यूज़ करते हैं, और वाईफाई डायरेक्ट से आप कोई भी फाइल्स इधर उधर ट्रांसफ़र कर सकते हैं बिना इंटरनेट के। ब्लूटूथ इसका वर्जन है 5.0। जीपीएस में AGPS, GLONASS, Galileo, BDS सभी प्रकार के जीपीएस दिए हुए हैं और ये यस है, यहाँ पे यस लिखा हुआ है। ये एनएफसी सपोर्टेड नहीं है, इसका मतलब आप जो डिजिटल ट्रांजैक्शंस करते हैं, फ़ोन को रखकर जो पेमेंट करते हैं डिजिटल रूप में, कि फ़ोन रख दिया और अपने आप पेमेंट हो जाए, वो नहीं हो पाएगी, लेकिन वो शायद आप करना भी नहीं चाहें। इंफ्रारेड भी नहीं है इसमें, अर्थात आप इस फ़ोन को किसी टीवी के रिमोट के रूप में यूज़ नहीं कर सकते हैं। रेडियो भी नहीं है इसमें, एफएम रेडियो नहीं है। रेडियो लवर्स के लिए गलत गलत बात है, उनको अच्छा लगता था। यूएसबी इसमें 2.0 दी हुई है और टाइप सी का कनेक्टर दिया हुआ है 1.0। USB on the go है इसमें। फीचर्स देखें तो इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर है, साइड माउंटेड है, फ़ोन के साइड में आएगा आपका fingerprint sensor, accelerometer, proximity, compass और भी जो छोटे मोटे सेंसर्स होते हैं वो सभी कंपनी ने प्रोवाइड किए हुए हैं। बैटरी की बात करें तो आजकल सभी फ़ोन में नॉन रिमूवेबल बैटरी आ रही है, लेकिन इसने लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल नहीं किया है, लिथियम पॉलीमर बैटरी का इस्तेमाल किया है, ध्यान रखना। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और फास्ट चार्जिंग है, वायर्ड 18 वाट के ये यूज करता है, 18 वाट के साथ ये इसको चार्ज करता है। आप कंपनी की तरफ से ये बैटरी के लिए देखिए ये पिक्चर दी हुई है, इतनी बड़ी बैटरी आएगी आपकी, समझ सकते हैं आप, और यहाँ से आप चार्ज कर सकते हैं इसको। कलर्स कौन कौन से अवेलेबल है इसमें, ट्विलाइट ब्लैक है और स्ट्रीम वाइट है इसमें। अब ये कंपनी की तरफ से प्रोवाइड है पिक्चर्स, आप देख सकते हैं OPPO A52 की। यहाँ देख सकते हैं आप, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का Camera है, ये फ्लैश है और ये चार कैमरे हैं, एक दो तीन चार। ये फ्रंट का Camera हो गया। ये फिर एक और पिक्चर्स है कंपनी की तरफ से। यहाँ पे साइड में आपके फिंगरप्रिंट का आएगा इस जगह, आप देख सकते हैं। ये कंपनी की तरफ से एक और पिक्चर प्रोवाइड है। उम्मीद है आपको ये डिस्क्रिप्शन अच्छा लगा होगा, ये फीचर्स समझ में आई होंगी, ये स्पेसिफिकेशन समझ में आई होगी। हम जल्दी ही धीरे धीरे सभी फ़ोन्स की Specifications और फीचर्स यहाँ डालेंगे। मैंने काफ़ी कोशिश की है कि एक्यूरेट फीचर्स रहे, Specifications रहे और आपको डिटेल में समझ में आए। आपको किसी और जगह परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ सभी फ़ोन्स के फीचर्स और स्पेसिफिकेशन डिटेल में मिल जाएंगे। अगर आपको अच्छा लगे वीडियो तो मेरे चैनल को Subscribe कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।